News11 सच है तो दिखेगा।
नमस्कार, स्वागत है आपका News11 में 11 स्पेशल के साथ मैं हूं आसिया। एक बार फिर से घोटालों का जिक्र हम करेंगे। टेंडर घोटाले की चौथी सीरीज के साथ आपके सामने फिर से हाजिर है कुछ नए खुलासों के साथ। ये खुलासा भी पथ निर्माण विभाग से जुड़ा है। इस खुलासे के किरदार भी वही है, पूर्व सीएम रघुवर दास, आईएएस अधिकारी राकेश चौधरी, तत्कालीन पथ निर्माण विभाग के मुख्य अभियंता रास बिहारी सिंह और मदन और प्रसन्ना। ये नाम इसलिए क्योंकि ये पथ निर्माण विभाग का सारा काम देखते थे। आज खुलासा घोटालों के छत्तीसगढ़ कनेक्शन पर भी।
टेंडर का महाघोटाला, रघुवर सरकार के दौरान एक और घोटाले का आरोप। बहुत भव्य शादी होनी भी चाहिए थी। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास, माफ कीजिए, तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास के बेटे की शादी थी तो भव्य होनी थी और भव्य हुई भी। हमने ये सीटी इसलिए बजवाई क्योंकि आगे जो आप सुनने जा रहे हैं वो आरोप आपको हैरत में डाल देंगे, तो इसलिए आपको ये आरोप ध्यान से सुनने चाहिए। ये आरोप आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे कि जो सरकार लोगों के बीच सीना ठोक कर भ्रष्टाचार को लेकर चुनौतियां देती, उस सरकार में कंबल ओढ़कर कैसे टेंडर बांटा जाता था। सबसे पहले आरोपों को सुनिए।
रघुवर दास ने अपने मंत्री, अपने मंत्रित्व काल में जब वो मुख्यमंत्री थे और आरसीडी के रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट भी उन्हीं के अंदर में था। तो रायपुर की कम, रायपुर के Agarwal global infra Infratech private limited company को उन्होंने करीब करीब उनासी करोड़ का टेंडर दिया रोड का। जो रोड है हंटरगंज, पांडेपुर, परतापुर, ये जीरो माइल से उनतीस दशमलव सात पाँच माइल तक। इसमें था कि बिना ये कंपनी जो है वो जनवरी में रजिस्टर होती है, यानी जो कंपनी तेरह जनवरी को रजिस्टर हो रही है और उसी कंपनी को आप मार्च में अस्सी करोड़ का टेंडर दे दें और जिसमें उसका कोई एक्सपीरियंस नहीं रहता है झारखंड से। इतना ही नहीं, अन्य विभागों में तत्कालीन मुख्यमंत्री जी ने ये सुनिश्चित किया कि उनमें भी, उसके भी टेंडर इनको दिया जाए और इसके तहत उन्होंने पर्यटन विभाग, कल्याण विभाग, कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग, उसके बाद organic farming authority of Jharkhand में भी अरबों का टेंडर इन्होंने दिलवाया। ये कंपनी जो है उनके जो मेन आदमी थे, दो दलाल के माध्यम से यहाँ काम होता था, सुनील अग्रवाल और संजय अग्रवाल। यानी ये राकेश अग्रवाल वही व्यक्ति हैं जिनका होटल क्लार्क इन रायपुर में है और जहां मुख्यमंत्री जी के बेटे की शादी हुई थी और वो सारा देखभाल जो है वो सुनी राकेश अग्रवाल ने ही किया था।
अब आसान भाषा में समझिए आरोप है क्या। एक कंपनी है ग्लोबल इंफ्राटेक प्राइवेट लिमिटेड। इस कंपनी की स्थापना 13 जनवरी 2017 को हुई, लेकिन इस नई कंपनी को अरबों रुपए के पथ निर्माण के ठेके दे दिए गए, जबकि इस कंपनी का झारखंड में पहले काम करने का एक्सपीरियंस जीरो था। इस कंपनी को चतरा, पलामू, गढ़वा में अरबों रुपए के काम का टेंडर मिला, लेकिन यह कंपनी तो 13 जनवरी 2017 को ही बनी थी और टेंडर मिलने का नियम कहता है कि टेंडर के लिए कंपनी को पथ निर्माण के क्षेत्र में पांच साल का अनुभव होना चाहिए। अब 2017 में बनी कंपनी को 2017 में ही पांच साल का एक्सपीरियंस कैसे हो गया? तो क्या इस कंपनी का चयन बिना निविदा के किया गया? चयन किसने किया? किस आधार पर चयन हुआ? इस कंपनी के डायरेक्टर हैं राकेश अग्रवाल। इनकी दो और कंपनी, अग्रवाल इंफ्रारियल प्राइवेट लिमिटेड और स्वधा पिनलीज प्राइवेट लिमिटेड। राकेश अग्रवाल का संबंध छत्तीसगढ़ से, वही छत्तीसगढ़ जहां से पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास का संबंध। अब दोनों के छत्तीसगढ़ से ताल्लुकात हैं तो कहा यह भी जाता है कि दोनों की नजदीकी भी है। रघुवर दास के पुत्र ललित दास की शादी भी छत्तीसगढ़ में हुई। जिस होटल में शादी हुई उस होटल का नाम है होटल क्लार्कन।
बारातियों के रहने का भव्य इंतजाम इसी होटल में था। उस होटल के मालिक भी राकेश अग्रवाल हैं। तो रघुवर दास जी जहां ताल से ताल मिला रहे हैं, असल में वहां उनकी ताल पहले से मिली हुई थी, ऐसा आरोप है और विपक्षी दल इन आरोपों से ताल से ताल मिला रहे हैं।
तो उनका लगातार यही सब तो करते रहे, नहीं तो शादी का खर्चा उठाएगा कौन? तो शादी का खर्चा उठाया जिसने, तो वो 80 करोड़ रुपए का उनका शादी का खर्चा था, जिसके एवज में काम मिला, क्योंकि अपने से तो देना नहीं है, तो राज्य सरकार का एक्सचेकर को उसमें यूज कर लो, 80 करोड़ राज्य सरकार के द्वारा पेमेंट करवा लो, नाम पथ निर्माण विभाग के इसमें डाल दो। ऐसी बहुत सारी चीजें अभी सामने आएंगी।
पिछली सरकार में जो हुआ <clears throat> और हमारे हेमंत सरकार, विशेष करके मुख्यमंत्री जी ने जिस तरह देख रहे हैं कि सारे पथ निर्माण के किए गए कार्यों से लेकर के और जिस तरह से टेंडर हुआ और टेंडर में क्या-क्या टेंडर घोटाला हुआ, सारे चीजों की समीक्षा कर रहे हैं और समीक्षा करके जांच कर, जांच होगी और जांच के उपरांत जो दोषी पाए जाएंगे निश्चित तौर पर उन पर कार्रवाई होगी।
बीजेपी के पास हालांकि बोलने को बहुत कुछ है नहीं इस मामले पर, पर बोल रही है आरोपों के खंडन के तौर पर।
और इस तरह का आरोप का किसी भी तरह का ये कहीं ना कहीं इसमें राजनीति हो रही है। भारतीय जनता पार्टी ये मानती है कि ऐसा आरोप बिल्कुल गलत है और इस आरोप को सिरे से खारिज करती है भारतीय जनता पार्टी।
इस मामले की पूरी क्रोनोलॉजी हमने आपको समझा दी। अब ये साफ-साफ भ्रष्टाचार का मामला प्रतीत होता है और जब भ्रष्टाचार है तो जांच भी होनी ही चाहिए। मामला ऐसा है कि इसे सदन में भी उठाया जाना चाहिए, क्योंकि मुख्यमंत्री ने खुद कहा है कि भ्रष्टाचारी बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे।
अधिकारियों को भी, कर्मचारियों को भी मैं बता देना चाहता हूं, सरकार आप भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं करेगी।
आरोप हैं तो आरोपों की जांच जरूरी है और इंतजार जांच और जांच के बाद कार्रवाई का रहेगा। विनीत उपाध्याय, News11 Bharat, रांची।
तो देखा आपने कैसे इस घोटाले का कनेक्शन छत्तीसगढ़ से है और इस पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में खास गेस्ट पैनल मौजूद हैं। अधिवक्ता राजीव कुमार जी हमारे साथ मौजूद हैं, बीजेपी से हमारे साथ राजेश शुक्ला जी हैं और कांग्रेस से शमशेर आलम जी हैं। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आ, सवाल राजेश जी, आपने पूरी रिपोर्ट देखी, बीजेपी की तरफ से आप यहाँ पर आए हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसा है, मैं ये समझता हूं कि सरकार जो है प्रतिशोध की भावना से काम कर रही है और पूरी तरह से वह भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने पिछले पांच वर्षों में जो राज्य के विकास के लिए काम किया, मुख्यमंत्री रघुवर दास के कुशल नेतृत्व में, मैं समझता हूं कि वो उस छवि को बिगाड़ने की पूरी तरह से कोशिश कर रही है।
लेकिन
और इसी तरह से, इसी वजह से इस तरह के झूठे घोटाले, घोटालों का पर्दाफाश करने नहीं, मैं ऑन पेपर देखिए
तो ये तो ऑन पेपर है ना, झूठा तो है नहीं। 2017 में जो कंपनी बनी और कैसे आप उसे टेंडर देते हैं जबकि पांच साल का एक्सपीरियंस नहीं है?
देखिए देखिए मैं ऐसा मैं ऐसा कह रहा, मैं इस, मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि जब तक ये न्यायालय द्वारा कोई चीज़ प्रमाणित नहीं होती है, जब तक किसी एजेंसी द्वारा ये जांच नहीं हो जाती है कि साहब ये घोटाला हुआ है कि नहीं हुआ है, तब तक मैं समझता हूं कि इस तरह के आरोप लगाने से हमें बचना चाहिए।
शमशेर जी, क्या कहेंगे आप? सरकार जानबूझकर ऐसा करी, बीजेपी के जितने भी नुमाइंदे हैं इसी तरह की बयान उनके आ रहे हैं।
देखिए, सबसे पहले सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता माननीय आदरणीय शुक्ला जी ने जो कहा कि प्रतिशोध के भावना में सरकार काम कर रही है, सबसे पहले तो हम इस बात का खंडन करते हैं कि हम लोग बदले की भावना में न कभी कार्य किए हैं और न बदले की भावना में कार्य करते हैं। आपके समय तत्कालीन मुख्यमंत्री, तत्कालीन पथ निर्माण सचिव, तत्कालीन राकेश अग्रवाल, तत्कालीन शादी, तो सारे चीज़ों का समावेश और सारे चीज़ों का संयोग हमको लगता है कि ये खुद प्रतीत होता है कि कहीं न कहीं कनेक्शन और घनिष्ठ संबंध थे, घनिष्ठ कनेक्शन था, तब उसी होटल में शादी होना, उसी कंपनी पर काम देना, काम को किस तरह से देना, काम में जो नियम और कानून है उसका उल्लंघन करते हुए काम देना। तो सबसे पहले तो हम धन्यवाद देते हैं News11 को कि News11 सरकार को कम से कम दिखा रही है कि देखिए पिछली सरकार में किस किस तरह के ये हो रहे हैं। प्रतिशोध की भावना में हम काम किए होते क्या अनुराग गुप्ता हम तो नहीं थे, सरकार तो नहीं थी, कांग्रेस पार्टी तो नहीं था कि टेप में कांग्रेस पार्टी का आवाज़ आ रहा है। ये जो घोटाला हुआ है शादी से लेकर के और सारा चीज़, इसमें कांग्रेस पार्टी और विपक्ष और सरकार की कहीं कोई भूमिका नहीं है। और एक बात आप जान लीजिए शुक्ला जी कि ये तो शुरुआत है, अभी तो एक दो तीन News11 लाया है। हमको लगता है कि पाँच साल गुजर जाएंगे जो आप लोग भ्रष्टाचार मुक्त और जीरो टॉलरेंस की बात जो करते थे और उस पर पूरे भ्रष्टाचार पर जो कुंडली मार के सांप की तरह बैठे थे, अब धीरे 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 अब वो सारे सांप निकल रहे हैं और अब आप डसने के लिए तैयार रहिए।
राजेश शिवा के सवाल तो उठता है कि आखिर चयन किस आधार पर हुआ था? क्राइटेरिया होता है, आपको पथ निर्माण के क्षेत्र में पांच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए।
देखिए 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 ऐसा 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 है कि शमशेर जी ने कहा, शमशेर जी ने आरोप लगाया और कहा कि बहुत सारे घोटाले सामने आने वाले हैं।
जी,
पांच वर्षों तक भ्रष्टाचार मुक्त शासन भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने दिया, कोई
तो फिर ये ये क्या
अरे तो
किसी पर आरोप
था?
आप तो भ्रष्टा भ्रष्टाचारी जब भ्रष्टाचार, अरे भ्रष्टाचारी ने भ्रष्टाचार किया, फिर कांग्रेस पर क्या है नहीं है, अभी आप इसका ना जवाब दीजिए।
नहीं लगे। और नहीं नहीं, आप हमारी बात सुनिए, मैंने आपकी बात ध्यान से सुना। आप आप नहीं नहीं, भ्रष्टाचारी की बात तो भ्रष्टाचार का तो सबसे ज्यादा आरोप कांग्रेस पर है, भ्रष्टाचार की बात हमसे, वो तो यूपीए की सरकार पर सबसे ज्यादा है। लेकिन सवाल यह है कि आप हमारे ऊपर कोई भ्रष्टाचार अभी प्रमाणित नहीं है भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर, जो सरकार चली नहीं अभी प्रमाणित नहीं, मैं आपको कह रहा हूं आप
सवाल है कि इसका जवाब दीजिए ना, ये टेंडर घोटाला क्या है? नहीं नहीं,
इससे पहले कई कई हमने सीडी दिखाई है जिसमें कबूलनामा है, स्टिंग ऑपरेशन दिखाया है हमने, किस तरह पथ निर्माण विभाग में जैसे टेंडर मैनेज होते थे, घोटाला हुआ है।
हाँ, देखिए मैंने मैं देखिए मैंने मैंने बराबर देखिए मैं मैं इस बात को मैं इस बात को कह रहा हूँ, हमारे मित्र राजीव कुमार जी बैठे हैं, अधिवक्ता भी हैं। हम कह रहे हैं कि क्या हम लोग कोर्ट से पहले ही सारे चीज़ को ट्रायल कर दें, या एजेंसी से पहले एजेंसी की जो फाइंडिंग आए उससे पहले ही फाइंडिंग हम दे दें? क्या ये तर्कसंगत है, क्या न्याय संगत है? अगर ये न्याय संगत है तो मैं इसको मान सकता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि न्याय संगत नहीं है। अभी कोई मामला जब कोई आप जिस मामले का आपने उजागर किया है, जिस मामले को आपने उजागर किया है, उस मामले का सही तरह से जांच होना चाहिए कि भाई मामला क्या है।
जब जब घोटाले की बू आती है तभी तो उस पर जांच होगी ना, तो ऐसे ही ये बू आ रही है बहुत बहुत सारे क्षेत्रों से। जी।
हम तो जांच कहते हैं, जांच कराइए, आप जांच कराइए, सही चीज आए तो सामने लाइए। लेकिन सवाल यह है कि अभी तक कोई चीज प्रमाणित नहीं है। सिर्फ, सिर्फ हम एक स्टोरी बना दें और स्टोरी के आधार पर कहें कि उस सरकार ने भ्रष्टाचार किया, उस सरकार ने नहीं, आप
राज्यसभा वाला स्टोरी था, राज्यसभा वाला शुक्ला जी स्टोरी था, सब कार्रवाई हो रही है ना।
नहीं नहीं, इस स्टोरी बनाने में तो महारत हासिल है आप लोगों को।
अरे स्टोरी नहीं ना
स्टोरी।
राज्यसभा वाले तो कार्रवाई की अनुशंसा की गई थी।
था, कार्रवाई हो रही है ना।
राजीव जी आप बताइए, ये पूरा घोटाला मानने से ही इनकार कर रहे हैं, लेकिन वाकई कोई भी आदमी ये सोच कर समझ सकता है कि अगर 2017 में जिस कंपनी का निर्माण हुआ, पांच साल का अनुभव नहीं है, उससे अगर टेंडर मिलता है तो कुछ तो बात होगी। कैसे मिल गया, किस आधार पर मिला, राजीव जी बताएंगे इससे बेहतर।
देखिए, जो पिछले पाँच साल में एक चीज़ तो बड़ा अच्छा हुआ, डेवलपमेंट हुआ है, हम एग्री करते हैं शुक्ला जी से, काफ़ी डेवलपमेंट हुआ, लेकिन डेवलपमेंट केवल जो है इसी एंगल से होता था कि इसमें मेरा कितना आ, मेरा कितना मैं उसमें ऊपर से लेके कांके रोड से लेकर के और आप जो है वहाँ मंदिर दिखाए थे धुरवा में, वहाँ तक जाने में कितना परसेंट लोग लेते थे पथ निर्माण विभाग में, ये बिल्कुल स्पष्ट है। आपके चौथा ये एपिसोड है, चौथा सीरीज़ है टेंडर घोटाले का। एक चीज़ देखिए कि टेंडर यहाँ कैसे फाइनल होता है। टेंडर की एक प्रक्रिया होती है। टेंडर पहले एनआईटी निकलता है, उसके बाद से उसका उसमें कंपनियां पार्टिसिपेट करती हैं, उसमें जो एल वन होता है यानी जो कम से कम कोट करता है उसको वो लोग टेंडर दिया जाता है। रहा बात कि इस प्रकरण में जो टेंडर हुआ है उस कंपनी का बैकग्राउंड देखा जाना चाहिए था। इस कंपनी की बैकग्राउंड यही है कि ये छत्तीसगढ़ से है और ये रायपुर की कंपनी है। चूँकि रघुवर दास जी हमको लगता है कि इस बात के लिए जाने जाएंगे पूरे झारखंड में, और ये एक तरह से कहिए कि बदनामी भी है बीजेपी के लिए। वो उनके चलते बीजेपी हारी। वो ये नहीं है कि बीजेपी इसलिए हारी क्योंकि उन्होंने काम नहीं किया, बीजेपी इसलिए हारी क्योंकि उन्हें ऑलमोस्ट हर एक सेक्टर में घोटाले करवाए और अपने लोगों से करवाए, और सारे लोग इनके इन एंड अराउंड रहे हैं।
अभी जो सरकार है वो अभी तो स्टार्ट की है उसका इंक्वायरी करवाना, दो महीने में रिपोर्ट आना है चार विभागों में कि शेड्यूल ऑफ रेट जो है उसमें कैसे बढ़ता था। ये तो शेड्यूल ऑफ रेट का भी बाप है। यहाँ पे तो आप, आपने सीधे टेंडर ही दे दिया है उस कंपनी को कि जनवरी में रजिस्टर्ड होती है और उसको मार्च में ही दे दिया उनासी करोड़ का टेंडर। आप जानते हैं कि जो भी कंपनी जब तक उसका एक्सपीरियंस नहीं हो, उसका टेक्निकल एक्सपीरियंस हो या अदरवाइज उसको जो है फाइनेंशियल उसका स्टेटस हो, उसको आप ही टेंडर देंगे। लेकिन ये टेबल टेंडर कैसे उनासी करोड़ का होता है, ये हमारे समझ के परे है। क्योंकि इस पूरे प्रकरण को हम लोग एंटी करप्शन ब्यूरो के संज्ञान में ला रहे हैं और जो राकेश अग्रवाल है या उसके जो दो दलाल हैं यहाँ पे काम किए हैं पिछले तीन चार साल में, वो लोगों के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। और एक चीज अब हम ये मानते हैं कि जो सैकड़ों करोड़ उगाही रघुवर दास जी ने करा है और अपने लोगों के द्वारा करवाया है, उसकी जांच के लिए एक एसआईटी गठित होनी चाहिए। हम किसी पार्टी पॉलिटिक्स से हमको लेना देना नहीं है और हम चाहते हैं कि आम जनता ये जानना चाहती है कि पिछले पांच साल में जिस सेक्टर में भी घोटाला हुआ, चाहे माइनिंग का हो, चाहे वो फॉरेस्ट में हो या रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट में हो, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट में हो या बिजली डिपार्टमेंट में हो, जहां दो परसेंट लिया जाता था, ये सारा चीज स्पष्ट है। तो इस पूरे प्रकरण में हमारे हिसाब से आज के दिन में जो सबसे बड़ी जरूरत है कि स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम ये प्रकरण की जांच करे कि क्या एक मुख्यमंत्री अपने बेटे की शादी उसी होटल में करवा रहा है या उसी होटल में ऑर्गेनाइज हो रहा है जिस हो, जिस व्यक्ति को, जिस कंपनी को उसने टेंडर यहां उनासी करोड़ का दिया है। तो इसका कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है ये मुख्यमंत्री, जो पूर्व मुख्यमंत्री है, उन पर क्लियर कट बनता है आशिया, और इस पे एफआईआर करना चाहिए एंटी करप्शन ब्यूरो को। क्योंकि एक चीज और बता दें कि एंटी करप्शन ब्यूरो अब अपने पिंजड़े से बाहर यहां निकल गया है, क्योंकि ये पिंजड़ा जो है पहले 20 साल से बंद था, अब एंटी करप्शन ब्यूरो जो है पिंजड़े से बाहर निकल चुका है।
जी। ये भी आरोप है राजेश जी, आपसे जवाब इस पर लेंगे।
और ये, ये पिंजड़ा से निकलने के बाद ये नगर निगम गया, रजिस्ट्री ऑफिस गया या अन्य विभागों में उसने रेड किए एट ए टाइम।
जी।
ये पहला बार हम सुने हैं। हम लोग तो इमेजिन करते रहते थे कि कभी ये पिंजड़ा खुलेगा वो जो छोटा वाला जाली से हमारा एंटी करप्शन ब्यूरो निकलेगा और सभी के यहाँ जाएगा जांच करने के लिए। ये हमारे यहाँ कंसिस्टेंटली हम लोग मांग करते रहे। उसके लिए हम लोग एक याचिका भी दायर किए कि यदि इसके पास, पास पावर नहीं है तो इन सारी संस्थाओं को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि इसमें पैसा वेस्ट होने से बेकार है और हमारा ही आपका पैसा टैक्स का जाता है इनको तनख्वाह देने के लिए, ये पूरा ऑर्गेनाइज करने के लिए। तो एक चीज आज के दिन में क्लियर है आशा कि एंटी करप्शन ब्यूरो रघुवर ए, ए, अभी के जो मुख्यमंत्री हैं उनके नेतृत्व में जा, ए, अपने पिंजरा से बाहर निकला है और हमको लगता है कि कार्रवाई होनी चाहिए। बाकी शमशेर जी और राजेश जी बताएंगे कि क्या इसका इफेक्ट होगा। अब उसको उस ढंग से मानेंगे कि ये एक तरह से हम बदले ले रहे हैं, लेकिन जहां करप्शन की बात होती है वहां बदला का कोई औचित्य नहीं रहता है हम लोगों को बोलने का, क्योंकि देखिए जो पेन पेपर में है वो तो क्लियर है। मान लीजिए जनवरी में वो कंपनी रजिस्टर नहीं हुई है, ऐसा नहीं, हमने तो डॉक्यूमेंट्स दे दिया है।
हम्म,
मार्च में इस कंपनी को टेंडर नहीं मिला है, ये भी डॉक्यूमेंट्स मिल गया है। अब ये वो जो क्लार्क होट-, क्लार्क इन होटल है रायपुर में, उनके बेटे की नहीं शादी हुई है, ऐसा भी नहीं है, वो भी हुई है।
मतलब चीजें साफ है तो आरोप क्यों ना लगे?
और डिपार्टमेंट किसका था, वो म-, उस समय रघुवर जी ही उसके मंत्री रहे हैं, क्योंकि अंठावन परसेंट जो, जो बजट है उसका मालिक वही रहे पिछले पांच साल में, तो लूट भी अंठावन ही परसेंट हुआ होगा।
जी
तो उसकी जांच के लिए भी एसआईटी होनी चाहिए, वो एसीबी के एक, एकमात्र काम से तो होगा नहीं।
राजेश जी अब जवाब दीजिए आप।
देखिए, मुझे तो हैरानी इस बात की है कि जो लोग सत्ता में हैं वो निजी हमले पर उतारू हो गए हैं। निजी हमला, ये मैं ये कह रहा हूँ, निजी हमला इसलिए कह रहा हूँ कि अगर हम अपने बेटे की शादी करें, बहुत धूमधाम से करें तो उसमें भ्रष्टाचार, हम अपने अगर परिवार का किसी का शादी करें तो उसमें भ्रष्टाचार। अरे साहब, कम नहीं, नहीं, शादी पर भी आरोप लग रहा है ना।
शादी, शादी को भ्रष्टाचार से तो नहीं जोड़ा जा रहा ना, लेकिन उसी, उसी शख्स के होटल में रुकना जिसको लाभ पहुंचाया गया, तो सवाल तो उठेंगे ना।
छत्तीसगढ़ में शादी हुई हमारे पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री जी के पुत्र की, सुपुत्र की। देखिए, लाभ पहुंचाना अलग विषय है, शादी एक अलग विषय है, और शादी को भी जोड़ना और उससे भी जोड़ना, कनेक्शन से जोड़ना, मुझे लगता है ये बिल्कुल उचित नहीं है। और मैं इसको मानता हूं कि दुश्मनी करो तो खूब करो, लेकिन ऐसी भी मत करो कि मिले तो शर्मिंदगी होने लगे। मेरा यह कहना है। और मैं ये मानता हूं, अगर आपको लगता है भ्रष्टाचार हुआ है, आप जांच कराइए। भ्रष्टाचार हुआ है तो केस कराइए, जांच होगा, जांच में दूध का दूध पानी का पानी होगा। इसमें कहाँ कोई हम कह रहे हैं कि आप, आप पर दबाव बना रहे हैं, लेकिन इस तरह से माने अभी केस हुआ भी नहीं, जांच हुआ भी नहीं, जांच का प्रतिवेदन भी नहीं आया, और आप जो है पूरा ट्रायल करा रहे हैं, जैसे लगता है कि यही ट्रायल हो रहा है, यही जजमेंट हो जाएगा। मैं ये बिल्कुल उचित नहीं मानता हूं।
शमशेर जी, क्या वाकई ऐसा ही हो रहा है?
नहीं नहीं, ये ट्रायल और जजमेंट की बात नहीं है। सवाल है कि कोई
तो आरोप है कि निजी हमले हो रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कनेक्शन तो नजर आ रहा है ना।
नहीं नहीं, कनेक्शन क्या है नहीं है वो तो खैर समय पर आएगा, जांच भी होगा, जांच में भी आ जाएगा। लेकिन जिस तरह से शुक्ला जी बोल रहे हैं कि ट्रायल हो रहा है और जजमेंट हो रहा है, ट्रायल और जजमेंट नहीं है।
ये भी एक चैनल के माध्यम से, वो भी न्यूज़ चैनल के माध्यम से अगर कोई बात रखी जाती है और कोई बात के पर अगर डिबेट हो रहा है तो इसमें आपको इतना आ, हमको लगता है कटाक्ष नहीं लगना चाहिए।
मैंने कोई कटाक्ष नहीं मैं कर रहा हूँ, कटाक्ष की बात नहीं कर रहा हूँ मैं।
और नहीं नहीं कटाक्ष पर आप बोल रहे हैं ना कि जजमेंट और ये है तो नहीं निर्णय पर हम नहीं आ रहे हैं।
निर्णय अभी कहीं से आया ही नहीं, अब निर्णय के पूर्व का निर्णय आप करने लगे यहाँ।
सवाल है कि निर्णय हम कहाँ हम सुना रहे हैं?
हम्म।
निर्णय के लिए तो जांच होगा, जांच में आप लोग पकड़ाइएगा, पकड़ाने के बाद तब ना उस पर निर्णय आएगा।
कहीं से कहीं कहीं कोई पकड़ाने की बात नहीं है, भ्रष्टाचार मुक्त शासन हम लोगों ने दिया।
लेकिन राजीव जी अधिवक्ता हैं, राजीव राजीव जी अधिवक्ता हैं और राजीव जी ने बहुत तरीके से पूरी बातों को जो रखा है उससे बू आ रही है कि कहीं ना कहीं कुछ न कुछ घोटाला हुआ है। इससे भी आप इनकार शुक्ला जी नहीं कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ कि शादी को लेकर के हम लोग की पूरी शुभकामना है कि माननीय मुख्यमंत्री जी की लड़की की शादी हुई, उसमें कहीं कोई नहीं, शादी पर सब लोग खुशी मनाते हैं, सारा चीज़ है। लेकिन छत्तीसगढ़ में अगर शादी हुई और राकेश अग्रवाल को पहले आपने अनुग्रहित किया जिसको बोलिए, और उसके बाद उपकृत किया, और उसके बाद आप वहाँ जाते हैं तो निश्चित तौर पर संदेह के घेरे में माननीय मुख्यमंत्री जी आते हैं। और माननीय मुख्यमंत्री जी के पास विभाग था और विभाग में मैं कह रहा हूँ ना बराबर ये क्वेश्चन आप ये आप तो शुक्ला जी बोल रहे हैं, तत्कालीन भारतीय जनता पार्टी के एमपी थे, मंत्री थे माननीय सरजू राय जी ने, माननीय सरजू राय जी ने P W S C R D से लेकर के और बिल्डिंग डिवीजन पर हमको लगता है कि दसों बार बोले होंगे कि बड़े पैमाने पर घपला घोटाला हो रहा है।
जी।
राजबाला वर्मा के समय से उन्होंने उजागर करने का काम किया, लेकिन उनका हश्र क्या हुआ कि उनको आप लोगों ने पाँच साल दबा के रखा। नौबत आई कि भ्रष्टाचार पर अकेला बोलने वाला भारतीय जनता पार्टी का कैबिनेट मंत्री, आज उसको ये सजा आप लोगों ने दिया कि एक टिकट से भी वंचित किया। लेकिन जनता ने, जनता को लगा था कि नहीं ये रघुवर दास भ्रष्टाचारी है, इसको सबक सिखाओ, और आपको सबक सिखाया है।
देखिए, किसी का कहने से कोई भ्रष्टाचारी नहीं हो जाता है।
नहीं नहीं, सबक सबक सिखाया, जनता सबक सिखाई ना।
आपका आरोप, आपके कहने से रघुवर दास भ्रष्टाचारी नहीं हो जाएंगे।
नहीं, ये ये जो लगातार स्टिंग भी हमने दिखाए राजेश जी, आरोप तो सीधे लग रहे हैं, राज
अरे जनता सबक सिखाई ना।
देखिए मैडम, मैं, मैं, मैं मैडम मैं फिर कह रहा हूँ, देखिए मैं मैडम मैं आपको स्पष्ट कह रहा हूँ कि हमारे विद्वान अधिवक्ता साथी राजीव राजीव कुमार जी ने राजीव कुमार जी ने जो बातें कही हैं, मैं उसको बहुत गंभीरता से सुन रहा था और वो अच्छे वकील हैं, हमारे साथी हैं, मेरे साथ लीगल प्रोफेशन में भी हैं, तो मैं ये बिल्कुल स्पष्ट कर रहा हूँ, या वही जस्टिफाइड करके बता दें कि क्या हम यही ट्रायल कर देते हैं, यही केस का इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, यही जजमेंट कर देंगे, क्या यही फोरम है कि हम लोग जजमेंट कर दें?
बिहारी भी कबूलते नजर आ रहे हैं कि नीचे से ऊपर तक ये परसेंटेज जाता था। टे, टेंडर के लिए समझिए राजेश जी कि फॉल्स टेंडर तक भराए जाते थे। राजीव जी बताएंगे पूरे डिटेल में। जी
अभी आप केस नहीं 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 जांच ही की बात हो रही है, तो जांच की बात एजेंसी ने जांच नहीं किया, कोई फाइंडिंग नहीं दिया, और फाइंडिंग जब नहीं आया तो हम किस आधार पर कह दें कोई कोई भ्रष्टाचारी है, कैसे भ्रष्टाचारी किसी को कह सकते हैं?
नहीं, जजमेंट कहाँ, जांच की बात हो रही है ना।
हमको कहने का राइट नहीं।
भ्रष्टाचारी तो कहीं कोई नहीं कह रहा, ये कह रहा है लिंक है। और ऐसे मुख्यमंत्री जिन्होंने कहा था कि भ्रष्टाचार के लिए जीरो टॉलरेंस हम अपनाएँगे, और इसी इसी बेस पर पांच साल वो जनता से मुखातिब होते रहे।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल उस पर आज भी आज भी भारतीय जनता पार्टी पूरी मजबूती के साथ खड़ी है। और यही वजह है कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो केंद्र में सरकार हमारी है, उसमें कहीं भी भ्रष्टाचार आप बताइए, कहीं भ्रष्टाचार की कहीं कोई जगह नहीं है। पूरी तरह से भ्रष्टाचार मुक्त शासन, पारदर्शी शासन देने का काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी किया
आप आप भ्रष्ट
जी
और झारखंड में पांच वर्षों तक हमारे पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास जी ने भी दिया। इसलिए मैं समझता हूं कि उन पर भ्रष्टाचार
रघुवर दास जी के जाने के बाद क्या हो रहा है?
देखिए,
का आरोप लगाना
प्रधानमंत्री भी जब जाएंगे तो
जांच जांच
बिल्कुल गलत है।
देखिएगा।
जांच करना तो News11 का काम नहीं है, जांच एजेंसी एजेंसियां करेंगी, सरकार करवाएगी।
मैं न्यूज इलेवन News11 पर कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं। देखिए, मैं News11 पर कोई आरोप लगाने नहीं आया हूं, लेकिन मैं चूंकि जो तथ्य है उस तथ्यों पर बात कर रहा हूं कि बेवजह बिना जांच किए हुए, बिना किसी मुद्दे का, बिना जब तक फाइंडिंग नहीं आता है, तो हम बिना फाइंडिंग के कैसे किसी को कह सकते हैं भ्रष्टाचारी है, कैसे किसी को कह सकते हैं कि वो भ्रष्टाचार में डूबा हुआ है?
लेकिन लेकिन जितने घोटाले सामने आए, पथ निर्माण घोटाला हो, जनसंवाद घोटाला हो, पीआरडी घोटाला हो, जो सबूत हमारे हाथ लगे राजेश जी, वही वही हम लोगों ने दिखाए हैं।
ये बात कहना मुझे लगता है उचित नहीं है।
क्या राजीव जी, क्या ऐसा नहीं कह सकते? ये जो तमाम सबूत दिख रहे हैं, क्या वो इशारा नहीं करते? सिर्फ हम उन इशारों की ही बात कर रहे हैं राजेश जी, हम सीधे किसी पर आरोप नहीं लगा रहे हैं।
देखिए, रघुवर दास जी जो है पुराने, पुराना उनके ऊपर दाग लगा हुआ है और वो दाग जो है विधानसभा कमेटी ने प्रूव किया था।
जी।
उसके बाद एंटी करप्शन उस समय विजिलेंस ब्यूरो था, उसके मुखिया होते थे एम वी राव, अभी जो है डायरेक्टर जनरल हैं वो फायर और आपको होम गार्ड के। उन्होंने तीन पत्र लिखा था सरकार को कि हमको आप अग्रेतर कार्रवाई के लिए इस पर
वो भी वो भी दबा दिया गया था।
नहीं, एक मिनट अभी आसिया हम क्लियर कर दे रहे हैं।
हाँ।
2004-5 में डीपीआर बन रहा था यहाँ सेवरेज ड्रेनेज का पूरे रांची का, आपको इतिहास बता दें। 5-6 में ये अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर बने रघुवर दास, उन्होंने उस कंपनी से छीन करके उसको दे दिया एक कंपनी को। उस कंपनी ने जो पहले वाला जो काम हुआ था उसी कंपनी के काम को अपना ऐड करके उसमें डीपीआर सबमिट कर दिया।
हम्म
आज भी वो इन्वेस्टिगेशन की वाट जो हो रहा है। आज भी हमारे यहाँ आलोक दुबे जो कांग्रेस के नेता हैं, उन्होंने एक जनहित याचिका दायर की थी, उसमें हाईकोर्ट ने आदेश दिया था एक साल डेढ़ साल पहले कि इस पे तुरंत सैंक्शन दिया जाए रघुवर दास के खिलाफ एफआईआर लॉन्च करने के लिए। आ चूंकि उसमें कारण है कि राजबाला वर्मा और उनके हस्बैंड छह साल तक विजिलेंस कमिश्नर रहे, उन्होंने इस इस चीज को दबाए रखा।
हम्म
उसके बाद जो है जो नेक्स्ट जो विजिलेंस कमिश्नर आए अभी के, वो भी करीब करीब दबाए हुए हैं। हमको लगता है कि माननीय मुख्यमंत्री के संज्ञान में आना चाहिए इस बातों को कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने ब्लैक एंड व्हाइट कहा था कि जल्द से जल्द इस पे सैंक्शन करो।
रघुवर दास जी के खिलाफ सैंक्शन नहीं मिला। आज भी जब एक घंटा आधा घंटा का जो बारिश होता है, आशिया, आप हम रांची में रहते हैं, हमारा जो महात्मा गांधी रोड जिसको मेन रोड बोलते हैं, वो नरक बन जाता है, नरक।
पूरा भर जाता है।
और जानते हैं यहाँ पे हाईकोर्ट में पीआईएल फाइल करके हम लोगों ने 306 करोड़ रुपया जो ऐसा स्कीम जो खत्म हो गया था यहाँ के ऑफिसर्स की गलतियों के चलते और उनको लेथार्जिक काम करने के चलते अर्बन डेवलपमेंट का वो पैसा लैप्स कर गया था, उसको भी दिलवाया ऑनरेबल हाईकोर्ट ने। उसके बाद आज फिर टेंडर निकला है कि दोबारा उस कंपनी के उस टेंडर को किया जाए, री टेंडर। अब उसके लिए अलग से डीपीआर बनने के लिए फिर से इन लोगों के इतना मैंने जिसको बोलते हैं ना खतरनाक तरीके से खेल है कि एक डेवलपमेंट का काम रांची में तो नहीं हुआ। सतासी करोड़ में आप देख रहे हैं हारमोन हारमोन नाला बन गया।
बिल्कुल।
जितने भी तालाब थे, बड़ा तालाब से लेकर के टोटल खत्म हो गए। वहां का वाटर जो रिचार्ज कैपेसिटी था उसको खत्म कर दिया। उसके बाद से इन्होंने सेवरेज ड्रेनेज का पैसा खा गए, जिस कंपनी को दिया दलाली में उसको बर्बाद कर दिया। रांची में एक फ्लाईओवर बन रहा था उसको भी बंद करा दिया।
वो भी लटक गया।
काटा टोली में उतना लोगों का घर बन टूटा। तो ये कौन कराया? यहाँ के अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर, यहाँ के सेक्रेटरी, यहाँ के मुख्यमंत्री ने। तो यहाँ जिसको बोलते हैं ना कि कंप्लीट कोलैप्स हुआ। पांच साल में सेंट्रल गवर्नमेंट से जो फंड आया उसको परसेंटेज के हिसाब से ऑफिसर और नेता पिछले सरकार के उन्होंने कमाया है। आपको बता दें, शमशेर भाई हैं, कांग्रेस के हैं, कांग्रेस उस समय सपोर्ट कर रही थी इसको, मधु कोड़ा की गवर्नमेंट को।
जी।
हम लोगों ने उनका भी पैसा निकलवा लिया था। वो लोग भी यात्रा करके आए हैं, इनके लोग भी यात्रा करेंगे। हम तो, हमको तो किसी पार्टी से लेना देना नहीं है, लेकिन हम पहले ही जानते हैं कि इन लोगों का यात्रा होगा। कंबल घोटाला, हाईकोर्ट घोटाला, हाईकोर्ट को भी तो कहां छोड़ा इन्होंने, हाईकोर्ट में भी घोटाला कर दिया है जिसका पीआईएल ऑनरेबल हाईकोर्ट सुन रहा है।
लंबी लाइन है राजेश जी, लंबी लिस्ट है
तो किसको छोड़ा
देखिए
घोटालों की।
है इन्होंने, किसको छोड़ा है बताइए?
देखिए देखिए, ऐसा ऐसा मैं मान रहा हूं मैडम कि हमारे भाई राजीव जी जो है वो लगता है कि सत्ताधारी दल के प्रवक्ता बन गए और इसीलिए
नहीं, हम उस समय बीजेपी के प्रवक्ता थे।
उन्होंने तो सत्ताधारी दल के खिलाफ भी।
नहीं नहीं खिलाफ
हमारे भाई जो है, चूंकि राजेश भाई जो है हमारे बहुत मैंने बहुत क्लोज फ्रेंड है हम लोग, लेकिन जब मधु कोड़ा पे केस किए थे उस समय हम बीजेपी के प्रवक्ता थे, क्योंकि कांग्रेस को खराब लगता था, जेएमएम को खराब लगता होगा। आज के दिन में हम जब इनके पार्टी पे कर रहे हैं तो हम हम
तो मुझे तो मुझे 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 लगता है कि मुझे लगता है कि पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास जी से पता नहीं क्यों नाराज है राजीव जी और वो इस तरह के आरोप लगा रहे हैं।
नहीं तो देखिए ना कितने कितने सारे ऐसे सामने आ रहे लूपहोल्स, लिंक घोटाले, तो जाहिर सी बात है ना आरोप लगेगा।
मुझे लगता है कि ये देखिए मैंने मैं बार बार कह रहा हूं इस बात को और मैं पूरी तरह से
जो मुखिया होता जिम्मेदार तो वही होगा ना गड़बड़ी के लिए।
नहीं ठीक है आ, आप मैं, मैं मैं ये बात को कह रहा हूं, मैं कानूनी दृष्टिकोण से भी बोल रहा हूं।
कि आप जांच करवाइए, जांच में फाइंडिंग आए उसको लाइए, वो फाइंडिंग क्या है आप बताइए हमें, उसके बाद हम टिप्पणी करेंगे। अभी तो सिर्फ आप ये आरोप लगा रहे हैं कि ऐसा घोटाला हो
हम तीन बता
नहीं,
गया, ऐसा
रहे हैं, तीन
आ,
घोटाला हो गया।
तीन तीन।
आरोप उस वक्त के विपक्ष रहे, कांग्रेस पर भी लगाते।
देखिए खेल देखिए खेल घोटाला आशिया।
शमशेर जी, शमशेर जी, विपक्ष विपक्ष को चौकन्ना होना चाहिए, उस वक्त इतना मुखर क्यों नहीं हो पाया विपक्ष?
इसलिए किसी को कहना, देखिए किसी को आज जब सरकार जब हट गई तो आप कह रहे हैं भ्रष्टाचार हो गया।
नहीं, हम लोग लगातार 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 इनके क्रियाकलापों पर हम लोग प्रश्न उठाते रहे, इनका सरकार का ध्यान भी आकृष्ट करते रहे। कंबल घोटाला हुआ, किसने उजागर किया था आप बताइए? हम ही लोगों ने ना उजागर किया था कि किस तरह से ये हो रहा है। बिजली घोटाला हुआ, किसने उजागर किया था?
कहाँ बिजली में घोटाला हुआ बताइए ना, घोटाला दिखाइए ना घोटाला।
नहीं नहीं हुआ है ना। अरे वो सब आएगा जांच में, आप जांच आने दीजिए ना कि किस तरह से आप लोगों ने दोनों हाथ से लूटा है।
अरे भाई जांच कराइए ना, आप लोग का तो जांच हो चुका, हम लोग का तो कहीं कोई जांच में मिला ही नहीं कुछ आज तक।
दोनों हाथ से किस तरह से बिजली का दावा करते थे कि बिजली हमने पूरे राज्य में दे दिया, जीरो कट बिजली देंगे, चुनाव नहीं, सारे चीजों पर आप लोगों ने तो खड़ा नहीं उतरे। हम लोग की तरह समझिए कि हमने जो भी घोषणा पत्र में जारी किया आज उसका अक्षरशः पालन कर रहे हैं और कल का बजट ये साबित कर दिया कि कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा ने जो जनता से वादा किया, फर्स्ट बजट में हम लोगों ने सारे चीजों को पूरा करने का काम किया है। आप लोग की तरह लगातार झूठ नहीं बोलते रहे,
इसीलिए मुख्यमंत्री इसीलिए मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना ही बंद करा दिया, किसानों
कर,
लगातार झूठ नहीं नहीं, किसानों की
के लिए योजना ही बंद करा दिया, किसानों के लिए
कर्ज माफी किया जा रहा है उसकी जगह।
किसानों के लिए किसानों के लिए योजना से तो बेहतर है, किसानों के लिए तो योजना से बेहतर है कि उसको ऋण माफी कर दिया जाए ताकि वो निश्चिंत होकर के सो सके।
योजना ही बंद करा दिया इन लोगों ने। इतनी अच्छी योजना थी, उस योजना को बंद कर दिया। तालाब का जीर्णोद्धार योजना था, उसको भी बंद कर दिया, उसको भी बंद करा दिया।
आप योजना दे रहे हैं, वो ब्याज में दे रहे हैं। आप योजना के तहत दे रहे हो, ब्याज जमा कर रहे हैं, तो आप क्या नहीं चाहते हैं कि
एक संस्कृत विश्वविद्यालय संथाल परगना में खोलने का था, केंद्र सरकार ने, राज्य सरकार ने किया था, उस पर भी ये सरकार चुप्पी साध ली।
नहीं नहीं, सरकार तो अभी काम करना
नहीं नहीं, क्या
जनजातीय विश्वविद्यालय तो खोलने की बात है जो बीजेपी नहीं दे सकी, केंद्र केंद्र के बजट में ही नहीं आ पाया,
शुरू की है। अरे अरे जनजाति, हमारे मुख्यमंत्री जी ने प्रधानमंत्री से मिला, जनजातीय विश्वविद्यालय की बात की तो ये प्रधानमंत्री म्यूजियम दे दे।
भाई जनजातीय विश्वविद्यालय दें, जनजातीय विश्वविद्यालय दें, हम कहाँ कह रहे हैं नहीं दें। भाई जनजातीय विश्वविद्यालय देने की बात तो हमारी सरकार ने भी किया था, उसने किया भी, उस दिशा में काम भी
लेकिन नहीं मिला ना,
कहाँ की आपने तो
किया।
नहीं मिला।
म्यूजियम दिया, आपने अपने बजट में म्यूजियम दिया।
और अभी जनजात जनजातीय लोगों की हत्या ये लोग करवा रहे हैं, सरकार देना माने विश्वविद्यालय देना तो दूर की बात है, अभी उनकी हत्या कराने में लगे हुए हैं।
हम्म,
चलिए भ्रष्टाचार पे फिर हम चर्चा करते हैं, बात कहीं और चली गई। अब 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 सत्ता पक्ष में आप हैं, सरकार में शामिल हैं शमशेर जी, जांच के लिए बिल्कुल आराम से बीजेपी तैयार है और कहना है कि आप जांच कराइए।
जी।
उस वक्त की सरकार के जो तमाम आप घोटालों का आरोप लगा रहे हैं, कैसे जांच होगी, कब कब जांच होगी? राजीव जी भी बहुत उम्मीदें रखे हैं कि अब वो पिंजरा खुल गया, तो वाकई वो पिंजरा खुला है।
देखिए आशा जी, आप माननीय मुख्यमंत्री और इस सरकार के क्रियाकलापों को देख रहे हैं कि क्रिया,
पिंजड़ा तो ये लोग बनाते हैं, सीबीआई को जब सरकार यूपीए की थी तो सीबीआई को ही पिंजड़ा बना दिए थे।
अरे वो तो कौन तो किसका तोता है, वो तो तोता की तरह क्या क्या कर रहा है वो आप भी समझ रहे हैं कि आज जिस किस तरह से छह साल से विपक्ष को परेशान कर रहे हैं।
तो
तो ये सब बात मत खुलवाइए, चूँकि ये देश की जनता जान चुकी है। जहाँ तक जहाँ तक सवाल है हमारे सरकार की, तो ये बात जान लीजिए कि जब से सरकार बनी है, चाहे कोई नौजवान भ्रष्टाचार पर ट्वीट कर दे, कोई समाचार पत्र में भ्रष्टाचार को लेकर के आ जाए, कोई चैनल में अगर भ्रष्टाचार की बात चलती है, तो हमारी माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे गंभीरता दिखाते हुए, और तुरंत आप देख रहे हैं कि गंभीरता दिखाते हुए, और जिस तरह से राजीव भाई कहे कि एसीबी को जिस तरह से टाइट किया गया है और एसीबी जिस तरह से कार्यालय भ्रष्टाचार को लेकर के कार्यालय में छापा मार रहे हैं, निश्चित तौर पर उसका प्रभाव पड़ा है। और आज आप देखें कि हर आदमी जो कार्यालय में अनुपस्थित रहते थे, जो मान लिया कार्यालय में उस तरह के वातावरण को रखते थे, वो आज सुधर गए हैं, टाइम पर ऑफिस जाते हैं। और हमारा जो पहले भ्रष्टाचार दूषित वातावरण था, आज वो बेहतर होने लगा है। और एक एक करके, एक एक करके आप देखिएगा कि दर बरत तर बरत आपको सारा चीज खुलेगा।
लेकिन लेकिन आरोप तो लग रहे हैं ना कि बदले की भावना से काम कर रही है सरकार।
नहीं नहीं, बदले की भावना में ये लोग तो दूसरा क्या बोलेंगे, दूसरा क्या बोलेंगे?
अब सम सम
हाउस को, हाउस को ऐसा बना दिए हैं विरोधी दल के नेता कि हाउस को नहीं चलने देंगे।
शमशेर जी,
और यहाँ पर जो है ना,
ये ये जो पिंजरे से अब शेर निकले, कहीं ऐसा तो नहीं सरकार के इशारे पे वो एक्ट कर रहे हैं।
ना ना, सम शमशेर जी शमशेर जी बोल रहे हैं कि भ्रष्टाचार को रोकने का ये लोग काम कर रहे हैं। भ्रष्टाचार को रोकने का काम रघुवर दास की सरकार ने किया और 488 ऐसे भ्रष्टाचारी अधिकारियों को, कर्मचारियों को दंडित करवाया एसीबी से, जो लोग भ्रष्टाचार में लिप्त थे। तो इससे बड़ा उदाहरण क्या हो सकता है?
लेकिन जो भ्रष्टाचार को उजागर कर रहे हैं तो वो भी
इससे बड़ा उदाहरण क्या हो
लेकिन
जेल में
सकता है कि हम
लेकिन जो गैंग
बंद हुए हैं।
भ्रष्टाचार को रोकने के लिए सबसे
थे, ये पूरा गैंग था अपर लेवल में।
जो
राजीव जी,
सबसे बड़ा भ्रष्टाचार को रोकने का काम किसी ने किया तो
भ्रष्टाचारी को
राजीव जी बताएँगे कैसे गैंग बनाकर अपर लेवल के अधिकारी काम करते थे, राजीव जी से सुन लीजिए।
रघुवर दास की सरकार ने काम किया।
देखिए, दो सेक्रेटरी का तो हमारे पास है, जिसके लिए हमने चिट्ठी भी उस समय के चीफ सेक्रेटरी, अभी जो चीफ सेक्रेटरी है उनको लिखा था कि आपके सेक्रेटरी जो है दो परसेंट माँगता है, एक सेक्रेटरी ढाई परसेंट माँगता है, और ये फिक्स है। आप दो परसेंट वाला को जो है अभी मुख्य मुख्य इलेक्शन, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर बना दिए, और जो ढाई परसेंट है अभी भी जमा हुआ था, अभी हटा है। तो ये चीज है। देखिए, यहाँ पे सबसे विचित्र स्थिति ये है आसिया कि यहाँ के ब्यूरोक्रेट्स बहुत मोटे चमड़े वाले हैं, <laughs> और इसका कारण है क्योंकि हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो इतना वेल इक्विप्ड नहीं है कि वो जैसे बाकी स्टेट्स के हैं उसके तरह इन लोगों को नकेल कसे। ये लोग टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं यहाँ के नेता नेता को। जैसे ही एक एमएलए फ़र्स्ट टाइम आता है जीत करके,
तो क्या राजीव जी ये मुमकिन है कि बहुत ज्यादा जानकारी नहीं होती, अगर फर्स्ट टाइमर कोई है तो क्या उसका फायदा ये उठाते हैं?
बिल्कुल
उनकी जानकारी के बिना ऐसा हो सकता है?
ब्यूरोक्रेट्स जानते हैं। देखिए, पहला क्या काम करते हैं, पहला काम करते हैं कि ऐसी संचिका में उनसे साइन ले लेते हैं जिनसे अगला पाँच साल तक वो जो है ना डर डर के उनके जहां जहां बोलेगा वो साइन करेंगे। ये तेज ब्यूरोक्रेट का तरीका है।
और यहाँ के ब्यूरोक्रेट इतने शातिर हैं।
राजेश जी, इससे इत्तेफाक रखते हैं आप?
देखिए, ऐसा है, मैंने, मैं बार बार कह रहा हूं कि आरोप लगाना अलग बात है और नहीं, अब दो परसेंट,
नहीं नहीं, ये आरोप नहीं, जो जो फैक्ट है,
नहीं, आरोप नहीं है ये।
दो परसेंट की बात हमारे भाई जो राजीव जी कह रहे हैं, दो,
ये तो आरोप की बात नहीं है। नहीं नहीं, उस उस बारे में मैं नहीं पूछ रही हूँ। जो अभी राजीव जी ने बताया कि एमएलए जो अगर नए जीत कर आए हैं, मंत्री बने हैं, उन्हें अगर जानकारी नहीं है तो ब्यूरोक्रेट्स उसका फायदा उठाते हैं, क्या ये ये मुमकिन
देखिए, ये जब तक एविडेंस के साथ कोई बात नहीं आएगी तब तक हम इस पर कोई टिप्पणी नहीं कर सकते हैं। देखिए, हर पार्टी जब दूसरी पार्टियां जब सत्ता में होती हैं और जो पार्टी सत्ता से हट जाती है उस पर आरोप लगाती है। ये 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 और मैं आपको बताऊं कि पहले
तो एक एक एग्जाम्पल दे दें हमारे भाई। देखिए, भानु प्रताप शाही जेल
है? जी
पहले जो है
में थे, भानु प्रताप शाही एनआरएचएम स्कैम में 110-15 करोड़ के घोटाले में थे, अभी भाजपा में है, पहले वो इंडिपेंडेंट थे।
जी,
वैसे तो
क्या उन पर कोई चार्जेस है? राजेश भाई बता दे।
नहीं, मैं, मैं जो कह रहा हूं कि पहले इस राज्य की पहचान जो है भ्रष्टाचार युक्त राज्य के रूप में थी, और जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, रघुवर दास की सरकार बनी, तो उस वक्त जो है भ्रष्टाचार मुक्त सरकार यहाँ देने का काम हुआ और भ्रष्टाचार मुक्त राज्य के रूप में इसकी पहचान हुई, विकासशील राज्य के रूप में इसकी पहचान हुई। और ये उदाहरण है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, इसके लिए दर्जनों उदाहरण है, आपको मैं बता सकता हूं, चाहे वो आंकड़े भी हैं सरकार के और निजी एजेंसियों के भी आंकड़े हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ हमारा आंकड़ा है, हम बोल रहे हैं कि हम भाजपा के प्रवक्ता हैं इसलिए बोल रहे हैं। हम इसलिए बोल रहे हैं कि हमारे पास वो आंकड़े हैं जो ये प्रमाणित करते हैं कि राज्य को विकसित करने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया। आरोप लगाना, हमारे भाई राजीव जी ने कहा कि ब्यूरोक्रेसी इस तरह से भ्रष्टाचार में मुक्त थी, कमीशन लेती थी, तो मैं समझता हूं कि ये कहना हम कह सकते हैं, किसी पर भी आरोप लगा सकते हैं हम, चूंकि एक संस्कृति जब झारखंड की जो बनी थी, उस संस्कृति को समाप्त करने का, भ्रष्टाचार युक्त संस्कृति को समाप्त करने का, भ्रष्टाचार मुक्त में लाने का काम अगर हमारी सरकार ने उस समय किया, भारतीय जनता पार्टी ने, तो इसकी सराहना होनी चाहिए। इसकी आलोचना के बजाय मैं समझता हूं कि इसकी सराहना होनी चाहिए।
तो फिर ऐसे जिन की तरह कैसे निकल रहे हैं घोटाले?
देखिए, घोटाले घोटालों घोटाले किसी को भी हम कह सकते हैं फलाने जगह घोटाला हुआ, वहां घोटाला हुआ, लेकिन जब तक कोई चीज प्रमाणित नहीं होगा मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि कहीं भी कोई कोई घोटाला हुआ है।
बिना बिना आधार का आरोप लगा रहे हैं क्या शमशेर जी आप बीजेपी पर? शमशेर जी, बिना आधार आरोप लगा रहे हैं बीजेपी पर आप क्या?
मुख्यमंत्री जी ने तो साफ कर दिया है, उस पर आरोप अब शुक्ला जी भले या तिलमिला रहे हों, लेकिन ये तो साफ है ना कि आज जो भी चीज़ पकड़ा रहे हैं, जो भी लोग आ रहे हैं, जो भी ए, सरकार में उस वक्त जो पदाधिकारी थे, जो माननीय मुख्यमंत्री जी के कहने पर गलत और सही करते थे, सब सामने आ रहा है। अब शुक्ला जी डिनाई करते रहे,
जब जब सामने आएगा तो बताइएगा, जब आप पहले जांच करा लीजिए ना, जांच जांच में आवे रिपोर्ट तो बताइए, उस रिपोर्ट पर बहस होगी।
अरे तो आया ना अनुराग गुप्ता, फिर वही बात, यही आप लोग की आदत है कि आप लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं, आप लोग की आप लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं।
अगर रिपोर्ट आएगा तो उस पर बहस होगी और बहस हम करने के लिए तैयार हैं, हम तिलमिला नहीं रहे हैं, हम बिल्कुल।
आप अनुराग गुप्ता पर आपने कार्रवाई नहीं किया, हमारी सरकार ने किया कि नहीं?
आप अनुराग गुप्ता पर कार्रवाई किसने किया, आप बता, आप बताइए किसने किया?
अरे हमारी सरकार ने कि उसको निलंबित किया, आपने कहा कि आप तो फाइल लटकाए रखे, आप उससे गलत
निर, पूरी पूरा एफआईआर हुआ था, उस पर
एफआईआर तक नहीं
सही कराते रहे,
एफआईआर
हो पा रहा था।
आप उससे गलत सही कराते रहे।
हुआ था, आप ऐसा कैसे बोल रहे हैं? कभी गलत सही कराने का काम
अरे
एक और गड़बड़
उन्होंने
गलत सही
हुआ,
नहीं किया।
कैसे नहीं करा? वोट मंगवा रहे हैं,
रा, राजीव जी इसके
भारतीय जनता पार्टी की
एक
वोट मंगवा
इसके बारे में पूरा
सरकार ने कभी
रहे हैं पदाधिकारी
देंगे, जवाब देंगे
एक एक
गलत सही नहीं करा रहे,
राजीव जी।
एक और गड़बड़ हुआ।
कोई कोई गलत काम करने का काम नहीं किया।
वोट मंगवा रहे हैं, डरा रहे हैं हमारे विधायकों को, गलत सही नहीं करवा रहे हैं।
इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कमीशन ने डायरेक्शन दिया था कि चीफ सेक्रेटरी को, चीफ सेक्रेटरी उस समय कौन थी? राजबाला वर्मा। उनको बोला था कि इस केस में सेक्शन थर्टीन, राजेश भाई जानते हैं section thirteen section thirteen prevention corruption है, उसमें एफआईआर लॉन्च करने के लिए। लेकिन क्या हुआ कि बेलेबल सेक्शन में एफआईआर कर दिया गया, जिससे बेल हो गया।
जी।
उसके बाद फाइनल दे दिया। अब एक एडीजी अफसर को एक दरोगा जाके जांच करेगा क्या? नहीं करेगा?
अनुराग गुप्ता कोई वोटर थे क्या?
सुनिए सुनिए, नहीं नहीं, वो बेचारे तो इतने
राज्यसभा में कोई वोटर तो थे नहीं, ना वोट देने वाले थे। वो तो
उन्होंने तो
सीधे साधे आदमी थे कि अजय
अननेसेसरी पॉलिटिकल आदमी, वो, वो
इतने
कुमार,
पॉलिटिकल
सीधे साधे थे
सुनिए,
आदमी भी नहीं थे।
कि विधायक को डरा रहे थे, वोटर को डरा रहे थे, वोटर को
इतने वो धमका रहे थे, उसके बाद से,
वो वो ऑडियो ऑडियो
तो
धमसा रहे थे,
क्लिप शायद
उसके बाद केस
आपको लगता है डरा रहे थे।
आपने सुनी नहीं है
प्रलोभन
वापस करवा रहे थे,
राजेश जी।
दे रहे थे, डरा रहे थे।
केस वापस करवा रहे थे, और ये सीएम हाउस से हो रहा था।
तब
सीएम हाउस से कुछ नहीं हो रहा था।
सीएम हाउस में उस समय सीएम साहब, सीएम साहब जो है उस समय योगेंद्र साहब से बात की है, उसका भी सीडी है आपका, आपके चैनल में चला
सीएम हाउस से कुछ भी नहीं हो रहा था।
जी।
है। उसे जो बात हुई है तैंतीस बार चौंतीस बार, उसकी भी सीडी आपके पास है। हर एक चीज ओपन है, जांच तो होने नहीं देते थे ना।
अरे पढ़े लिखे बुद्धिजीवी है शुक्ला जी, अंधभक्त टाइप बात मत कीजिए।
सुनिए आसिया,
ना ना, आप बताइए ना, आप आप बताइए
आप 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 बूढ़ आदमी आप
जांच
ना, आप सीडी
पढ़े लिखे हैं।
होने नहीं दिया गया पिछले पांच साल में।
आप सीडी किसी का भी बना लीजिए, उसमें क्या फ़र्क
जी।
हम क्यों बोले कि तोता बाहर निकला है, झारखंड का पिंजरा खुला है, एंटी करप्शन ब्यूरो केवल गई है नगर निगम में।
पड़ता है?
देखिए कितना हड़कंप मच गया, वहां पीसी हो रहा है कि काहे एसीबी हमारे यहां आई। एसीबी को कायदे से हेमंत जी को चाहिए कि हर एक अपनी दस टीम बनाए और कब कहां जाएगी किसी को पता नहीं, वो हर एक ए, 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 ऑफिस में
हाँ बस विजिट होता रहे इसी तरह।
देखिए, हम लोग हम लोग उम्मीद कर रहे हैं, हम लोग
घुसे और लोगों को पकड़े। वो बेचारे जो है ना, राजेश भाई ठीक बोल रहे हैं, राजेश भाई एक चीज बड़ा अच्छा बोले कि 480 आदमी के, के को एसीबी ने टांगा है, उसके खिलाफ केस की है।
हम्म।
जानते हैं उसमें मेजोरिटी किसके है? 99.9% बेचारे क्लास थ्री और फोर एम्प्लॉय है, जो 200, 2000, 6000, 5000 रुपया घूस
चलिए, कुछ कुछ तो
ऐसे ही
लेते हुए
कुछ तो उन्होंने मान
ऐसे ही लोगों की गिरफ्तारी
वो पैसा
लिया।
होती रही है।
कहां जाता था?
चलिए, राजीव जी ने, हमारे भाई ने कुछ तो माना कि हमने भ्रष्टाचार रोकने का काम किया हमारी सरकार ने।
नहीं, देखिए होता है ना कि कवर फायरिंग होता है, ये कवर फायरिंग था कि नीचे से तुम अपना काम करते रहो।
हाँ बिल्कुल रंगे हाथों दो हज़ार लेते पकड़ाए तीन हज़ार लेते पकड़ाए लेकिन जो करोड़ों वाले पे तो कार्रवाई नहीं हो पाई ना।
हाँ, बाकी करोड़ों वाला में कोई डेयर नहीं कर सकता। आप, आप स्कूटी पे को चेक करेंगे, मोटरसाइकिल चेक करेंगे, ऑडी को चेक नहीं करना है, वो लॉ के ऊपर है। इसलिए ऑडी वाले जो है ना करोड़पति लोग, उनको अभी तक पकड़ा नहीं गया है। हेमंत जी को चाहिए कि सारा अब एविडेंस सामने आ रहा है, एक एक करके,
देखिए, हम तो कहते हैं कि
जी।
एक एक करके।
भ्रष्टाचार मुक्त शासन हम लोगों ने दिया पाँच वर्ष में रघुवर दास के नेतृत्व में। आप उस भ्रष्टाचार मुक्त शासन को आगे बढ़ाइए, स्वागत योग्य कदम है, बिल्कुल हम तो स्वागत करेंगे उसका।
बिल्कुल। चलिए शमशेर जी तो वक्त की भी कमी है आप लोगों को भी जाना है। शमशेर जी लास्ट कमेंट भ्रष्टाचार मुक्त जो शासन था बीजेपी का पाँच सालों का राजेश जी कह रहे हैं उसी शासन को आगे बढ़ाना है कैसा शासन देंगे आप? भ्रष्टाचारियों पर नकेल कसेगी ऐसे घोटाले सामने आएँगे।
देखिए, हम घोषणा नहीं कर रहे हैं, ये लोग तो भ्रष्टाचार मुक्त राज्य की बात करते हुए और आज जब ये राज्य से जब ये हटे हैं तब उजागर हो रहा है कि इनके महल के नीचे कितना गंदा खेल होता था। वो तो अब पता चल रहा है जब दूसरे शासक आए हैं। तो सबसे बड़ा चीज़ है कि हम लोग न किसी प्रतिशोध के भावना में काम कर रहे हैं, न बदले की भावना में काम कर रहे हैं। हम लोगों का एक हम लोगों का हम लोगों का एक ही उद्देश्य है कि पारदर्शी सरकार हो, चाहे टेंडर हो या किसी तरह के नौजवानों को रोजगार देने की बात हो या सरकारी बहाली की बात हो।
प्रतिशोध कितना दिखेगा वो तो दिख ही रहा है कितना प्रतिशोध है।
आप देखेंगे आशा जी कि चौदह महीना की जो हुकूमत थी हमारी माननीय हेमंत सोरेन जी के नेतृत्व में, उस चौदह महीना को अगर आप निकाल लीजिए तो ये पूरे पाँच साल में उस चौदह महीना में दाग नहीं खोज पाए ये लोग जो चौदह महीना की हमारी हुकूमत थी।
जी
और आज पाँच, एक हफ्ता एक हफ्ता और दस <laughs> एक हफ्ता और दस दिन हुआ है गए हुए और हम लोग दागी दाग नजर आ रहे हैं।
बहुत दाग है, उसकी कहानी मत कहवाइए, हम बहुत कहानी कह सकते हैं। मुंबई से भी उसके तार जुड़े हुए थे।
हम लोग सारे दाग को खत्म करते हुए।
चलिए, आरोप है फिलहाल, ये आरोप साबित होने चाहिए तभी शायद राजेश जी मानेंगे कि बदले की भावना से नहीं हुई।
उद्योग नहीं नहीं मैडम एक मिनट, एक मिनट, उद्योग के बजट में इन्होंने 132 करोड़ की कटौती करा दी।
जी,
इस राज्य में कैसा रोजगार देना चाहते हैं युवाओं को? जब आप उद्योग के लिए कोई काम नहीं करना चाहते हैं, हमारी सरकार ने उद्योग के लिए इतना काम किया, मोमेंटम झारखंड किया
अरे आप नया
तो रा,
और उसके माध्यम से कितना रोजगार
सवाल कर रहे हैं, आपको
राजेश जी जिस
दिया, और आप रोजगार
मजदूर का फिक्र नहीं
जिस रोजगार
देने का क्या 132
है, आपको
की आप
करोड़ की
किसान का फिक्र नहीं
बात कर रहे हैं
कटौती आपने
है,
उसमें भी
करवा दी।
आपको तो हमेशा अडानी और अंबानी का फिक्र रहा
घोटाले हुए हैं, वो घोटाले भी यहाँ पर खोलेंगे।
राजेश भाई एक चीज है याद दिला दी, हम भूल गए थे।
है। हमने एक सौ चौहत्तर से दो सौ
इस सरकार को
हम थैंकफुल हैं
चौहत्तर रुपया मनरेगा में
देखिए, इस
कि राजेश भाई हमको याद
कर दिया।
इस पार्टी में
दिला दिए मोमेंटम झारखंड।
माननीय आलमगीर आलम हमारे जो ग्रामीण विकास मंत्री है, दो सौ चौहत्तर रुपया हम लोगों ने किया मनरेगा में, आपने एक सौ चौहत्तर तक दिया।
इस शमशेर भाई को खाली घोटाला ही नजर आ रहा है, शमशेर भाई को, आ इनके सहयोगी दल के लोग सब जेल में हैं, इनको पता ही नहीं है।
पूरे पूरे हिंदुस्तान में दो सौ चौहत्तर मिलता था, झारखंड में एक सौ चौहत्तर।
भारतीय जनता पार्टी स्वच्छ छवि के स्वच्छ छवि की
मोमेंटम
अरे
राजनीति करती है,
मोमेंटम मोमेंटम में भी घोटाले की,
आलमगीर साहब से सीखिए कैसे मजदूरों को, और बादल पत्रलेख से सीखिए किसानों के बारे में।
कहीं कोई घोटाला नहीं है।
एंटी करप्शन ब्यूरो जा रहा है अब, हमको पूरा उम्मीद है, कंप्लेंट हो गया है, प्रिलिमिनरी इंक्वायरी भी हमको जहां तक पता है हुआ है और प्रूव्ड केस है, उसमें एसीबी जाएगा। तोता अब निकल गया है।
जितना आरोप लगाना है लोग लगाए, उससे कोई फर्क नहीं
और
ऊर्जा ऊर्जा में भी राहुल पुरवार पर भी जांच बैठी हुई है, स्किल डेवलपमेंट में भी घोटाला, मोमेंटम झारखंड में घोटाला, लिम्का बुक ऑफ में जो दर्ज हुए रिकॉर्ड रोजगार का, उसमें भी घोटाला सामने आ रहा है।
पड़ता है। झारखंड की झारखंड की जनता है समझ रही है इनका इंटेंशन क्या है, इनका मोटिव क्या है, ये किस लिए आरोप लगा रहे हैं, आरोप लगाने के पीछे क्या इनका मंशा है। इनकी मंशा स्पष्ट है कि सिर्फ जो है चरित्र हनन का बात कर रहे हैं, निजी हमले कर रहे हैं।
राजेश जी
मुझे लगता है कि निजी हमलों से इनको परहेज करना चाहिए। हम लोग
निजी हमला हम लोग नहीं कर रहे हैं, निजी हमला हम लोग नहीं कर रहे हैं, हम लोग राजहित में काम कर रहे हैं।
पुराने पुराने साथी क्यों कर रहे हैं तब? सरयू राय लगातार आवाज उठाते रहे हैं।
राज्य हित में काम आप करते तो कोई कुछ योजना की
पहले भ्रष्टाचारी को खत्म करेंगे तब
ये तो ये तो
बात करते, कुछ
नया बिल्डिंग,
बाहर वाले हैं
विकास की बात करते, आप
दीमक
राजेश जी, ये तो
योजना बनाते।
को हट, दीमक को हटाना है तब ना हमारा बिल्डिंग सही रहेगा।
बाहर वाले हैं। शमशेर जी तो बाहर वाले दूसरी पार्टी के हैं, आपके पुराने साथी सरयू राय वो क्यों आवाज उठाते रहे?
देखिए, मैं किसी के बारे में नाम लेके कुछ टिप्पणी नहीं करना चाहता। हम जो आपको कहना चाहते हैं बिल्कुल स्पष्ट तौर पर कहना चाहते हैं कि आरोप लगाना, किसी पर आरोप कोई भी लगा सकता है, लेकिन जब तक वो आरोप प्रमाणित नहीं है, मैं समझता हूं उस पर किसी प्रकार का टिप्पणी करना वो न्याय उचित नहीं होगा।
हालांकि राजेश जी बहुत अच्छा बात बोले।
जी।
राजेश जी जमशेदपुर से हैं, मुख्यमंत्री जी के साले उनके रिश्तेदार का टेरर देख चुके हैं ये। वहाँ के लोग जो है कितने कितने
कबूलेंगे क्या?
नहीं कबूलेंगे ना।
कितने कितने एक तरह से कहिए कि कितने त्रस्त थे। इसी के लिए तो।
कोई त्रस्त नहीं था, सब भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार वाले जो लोग भ्रष्टाचार में पूरी तरह से जुड़े हुए थे, वही लोग दुष्प्रचार कर रहे थे। हम लोग तो भ्रष्टाचार मुक्त शासन दे रहे थे, भ्रष्ट
जहाँ ये हारेंगे वहाँ दुष्प्रचार से हारेंगे, और जहाँ जीतेंगे वहाँ काम से जीतेंगे।
चलिए चलिए तो साच को आज क्या जांच कराइए, जांच के
देखिए, हम
ये
बाद सामने आ जाएगी चीजें।
सिर्फ दुष्प्रचार करके, दुष्प्रचार ने दुष्प्रचार करके आपने हरवाया, दुष्प्र, दुष्प्रचार करके आप लोगों ने, और आप परसेंटेज आप वोट देखिए तो आपसे ज्यादा मेरा हमारा वोट है,
इन लोगों का जो चेहरा था माननीय रघुवर दास जी जिस तरह से पराजित पराजय हुए हैं। अरे आप लोग तो समीक्षा कीजिए, आप लोग के पास लीडर नहीं है। बाहर से लीडर बाहर से लीडर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, उसको भी जगह नहीं दे रहे हैं।
कहीं बाहर से कोई लीडर एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है।
बाहर से लीडर,
और आप जो है सदन में तो विपक्षी दल के नेता का जो है आपने अभी तक डिक्लेयर नहीं किया, जबकि हम लोग विधायक दल का नेता निर्वाचित करके उनको बाबूलाल मरांडी जी को भेजे हैं।
अरे तो विपक्षी विपक्षी दल के नेता के
पिछले बार
और न
लायक रहेंगे तब ना डिक्लेयर करेंगे।
पांच साल लग गए थे तो इस बार कुछ दिन तो
क्या लायक क्या पूर्व मुख्यमंत्री राज्य के प्रथम
फिर
लगने दीजिए ना।
मुख्यमंत्री रहे हैं और उन्होंने वो एक अच्छे चरित्र के नहीं नहीं नियम कानून की क्या बात है, नियम हम विधायक दल के नेता उनको निर्वाचित करके भेजे, कोई खरीद फरोख्त का काम तो आप लोग कर रहे हैं,
वही बात, फिर वही बात, आपके यहाँ नियम कानून नहीं है, हमारे यहाँ नियम कानून से हम लोग चलते हैं। आप लोग नियम कानून से नहीं चलने वाले लोग हैं ना। आप लोग खरीद फरोख्त, खरीद फरोख्त मैनेज, खरीद फरोख्त मैनेज पर विश्वास करते हैं, हम लोग उस पर विश्वास नहीं करते हैं।
खरीद फरोख्त का काम तो आप लोग करते रहे आज तक।
हमारी सरकार गरीबों की सरकार है, हम लोग न खरीदते हैं न फरोख्त होते हैं।
चलिए, आरोप प्रत्यारोप बहुत हो गए हैं, लेकिन इन घोटालों का सही से जांच होना चाहिए।
ठीक है, गरीबों का भला करिए तो शुभकामना मेरी है, कम से कम गरीबों का भला तो करिए।
जो
भला हो चुका कल।
राजीव जी भी कई घोटालों का जिक्र करते रहे, बहुत उन्होंने सहयोग किया News11 Bharat को भी। तमाम घोटालों को लगातार हम दिखाते रहे हैं, स्टिंग भी दिखाते रहे और ऐसे कई घोटालों का खुलासा भी करेंगे। सरकार पर अब बड़ी जिम्मेदारी है इन घोटालों की सही तरीके से जांच हो, जो दोषी हो उन पर कार्रवाई जरूर हो, जरूर हो। बीजेपी भी ये चाहती है कि सही तरीके से जांच हो, दोषी पर कार्रवाई हो। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का इस चर्चा में शामिल हुए।
बिना निष्कर्ष आए कोई ट्रायल नहीं यहाँ हो, बस यही हम चाहते हैं।
तो बिल्कुल बिल्कुल नहीं हो रहा है, जांच जांच के बाद ही चीजें सामने आएंगी।
यहाँ आप कोई निष्कर्ष आए, कोई फाइंडिंग आपके पास आए तो आप बात करिए।
बिल्कुल जांच की मांग न्यूज़ 11 भी कर रहा है, कोई आरोप किसी पर नहीं लग रहा है। चलिए News11 स्पेशल में फिलहाल इतना ही, लेकिन ब्रेक के बाद कुछ और खबरों पर हम बात करेंगे।